Guys, welcome back to my YouTube channel Damini Shroti. तो कैसे हैं आप सब? आज काफ़ी दिनों बाद अपनी क्लास आ रही है। तो गाइस, एक तो था रक्षाबंधन, दूसरा कोचिंग ओपन की है तो थोड़ा उसमें बिजी थी, और तीसरी सबसे बड़ी वजह वन जीरो जीरो के यानी कि एक लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हैं, तो थोड़ा उसका भी देखा है आपने, ब्लॉग डाल दिया है मैंने, अगर नहीं देखा है तो देख लेना। अब हमारी क्लास जल्दी जल्दी इसको ख़त्म करना है, सिर्फ आज क्लास, कल परसों, मतलब चार क्लास हैं आपकी, चार क्लास में History पूरी फिनिश हो जाएगी। हमारा प्राचीन भारत लटका पड़ा है बहुत दिनों से, तो ये ख़त्म हो जाएगा। क्लास पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताना। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम पढ़ रहे थे प्राचीन भारत, और प्राचीन भारत में हम क्या पढ़ रहे थे? कश्मीर के राजवंश। प्राचीन भारत, प्राचीन भारत में आज हम क्या पढ़ेंगे? नया टॉपिक है, इसमें जो कश्मीर के जो, जो वंश हैं वो आ जाएंगे। तो कश्मीर के राजवंश, इनका टाइम पीरियड था आठवीं, आठवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी तक। यानी कि जब कश्मीर का जब राजवंश शुरू हुआ तो उस समय समय क्या था? आठवीं शताब्दी। लेकिन ख़त्म होते होते टाइम क्या आ गया था? बारहवीं शताब्दी तक। तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि कश्मीर के राजवंश का टाइम पीरियड, तो आठवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी तक। अगर आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ ले कि कश्मीर के राजवंशों की जानकारी हमें किस पुस्तक में मिलती है, तो वो पुस्तक है रजत तरंगिणी। ये आपने नाम भी सुना होगा। रजत तरंगिणी पुस्तक में किसकी जानकारी मिलती है? कश्मीर के राजवंश की। तो अब पढ़ते हैं आगे। सबसे पहले हमारा वंश है कारकोट वंश। तो इसका संस्थापक कौन था? दुर्लभ बर्मन। कौन था इसका संस्थापक? दुर्लभ बर्मन। और हेनसांग ने कश्मीर की यात्रा की, यानी कि यहाँ पे सुनना क्वेश्चन, कारकोट वंश का संस्थापक था कौन? दुर्लभ बर्मन। और इन्हीं के समय हेनसांग आया था और हेनसांग ने कश्मीर की यात्रा की। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि जब हेनसांग ने कश्मीर की यात्रा की उस समय कौन सा वंश चल रहा था? तो उस समय हमारा वंश था कौन सा? कारकोट वंश। उसके बाद में एक और शासक है ललितादित्य मुक्तापीड। इन्होंने कश्मीर का मार्तंड मंदिर बनवाया। यानी अगर आपसे कोई पूछ ले कि कश्मीर के मार्तंड मंदिर का निर्माण किसने कराया, तो ललितादित्य मुक्तापीड ने इनका निर्माण कराया। और मालवा के शासक यशोधर्मन को पराजित किया। अगर आपसे पूछ ले कि मालवा के शासक यशोधर्मन को किस कश्मीर के किस शासक ने पराजित किया, तो ललितादित्य मुक्तापीड ने पराजित किया। यह और एक और बात थी कि यह सबसे शक्तिशाली और महान शासक था। एक बार फिर समझिए, हम पढ़ रहे थे कश्मीर के राजवंश, टाइम पीरियड था आठवीं सदी से बारहवीं शताब्दी तक, और कश्मीर के राजवंशों की हमें जानकारी मिलती है रजत तरंगिणी जो पुस्तक थी उसमें, और हमने शुरुआत की थी कारकोट वंश से। तो कारकोट वंश का संस्थापक कौन था? दुर्लभ वर्मन, ठीक है। और हेनसांग इन्हीं की समय यात्रा पर आया था। फिर उसके बाद में एक और शासक बैठता है ललितादित्य मुक्तापीड। कश्मीर के मातृ मंदिर का निर्माण कराया, मालवा के शासक यशोधर्मन को पराजित किया और यह सबसे इस वंश का सबसे शक्तिशाली और महान शासक था कौन? ललितादित्य मुक्तापीड। तो ललितादित्य के सिर्फ आपको ये थ्री जो फैक्ट लिखाए हैं, यानी कि तीन फैक्ट याद रखने हैं। उसके बाद में हमारा आता है उत्पल वंश। तो उत्पल वंश का संस्थापक कौन था? अवंती वर्मन। अगर आपसे कोई पूछ ले कि उत्पल वंश था उसका संस्थापक कौन था, तो उसका संस्थापक था अवंती वर्मन। उसके बाद में एक और शासक बैठता है शंकर वर्मन, तो इतना कोई खास कार्य नहीं किया। उसके बाद में एक बैठती है हमारी महारानी दिद्दा, और इनका नाम बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इनका नाम बार बार पूछा जाता है। तो ये जो महारानी जो दिद्दा थी, यह इस समय की एक महत्वपूर्ण शासिका थी जिन्होंने लगभग 50 वर्ष तक शासन किया। कितने वर्ष तक? 50 वर्ष तक शासन किया। और महमूद गजनवी के आक्रमण के समय रानी दिद्दा का शासन था। एक बार फिर समझो यहाँ पर, ये है हमारा उत्पल वंश, संस्थापक था अवंती वर्मन। उसके बाद में शंकर वर्मन बैठता है, कोई ऐसा कार्य खास कार्य नहीं किया, सिर्फ आपको नाम याद रखने हैं। उसके बाद में बैठती है महारानी दिद्दा, और यह उस समय की एक महत्वपूर्ण शासिका थी और इन्होंने लगभग 50 वर्ष तक शासन किया। और महमूद गजनवी ने जब आक्रमण किया था उस समय भी महारानी दिद्दा का ही शासन चल रहा था। तो पढ़ते हैं आगे। अगला वंश है लोहार वंश। कौन सा है ये हमारा? लोहार वंश। तो लोहार वंश का संस्थापक यानी फाउंडर ऑफ लोहार वंश कौन है? संग्राम राज। अगर आपसे पूछ ले कि लोहार वंश का संस्थापक, तो संग्राम राज। मेरी इंग्लिश पे मत जाना क्योंकि इंग्लिश मेरी ज़्यादा अच्छी नहीं है। हर्ष, उसके बाद में बैठता है हर्ष। तो इसने कल्लड़ को अपना आश्रित कवि बनाया। आपको भी पता है विद्वान महान कवि जो कल्लड़ थे उनको अपना आश्रित कवि बनाया। किसने? हर्ष ने। उसके बाद में बैठता है शासक जयसिंह लोहार, और यह लोहार वंश का अंतिम शासक था। कौन था? अंतिम शासक। पहला संग्राम राज, उसके बाद में बैठता है हर्ष, और हर्ष ने कल्लड़ को अपना आश्रित कवि बनाया। और उसके बाद में बैठता है हमारा जयसिंह लोहार, और ये था अंतिम शासक। इसी के दरबार में कल्लड़ ने रजत तरंगिणी जो पुस्तक थी जिसमें कश्मीर की यात्रा का वर्णन है की रचना की, जिससे कश्मीर के इतिहास की जानकारी मिलती है। कल्लड़ ने पहली बार ऐतिहासिक घटनाओं को संस्कृत भाषा में लिखने की कोशिश की। गाइज ये जो आपका फैक्ट है, यहाँ से आपके डायरेक्ट तीन क्वेश्चन छुपे हैं और डायरेक्ट आते हैं, बिना लैंग्वेज भी चेंज नहीं करता एग्जामिनर। तो मेरी बात ध्यान से सुने, अंतिम शासक जयसिंह की बात हो रही है यहाँ पे कि इसी के समय कल्लड़ ने रजत तरंगिणी की रचना की। अब आप लोगों के दिमाग में एक बात डाउट हुई होगी, एक चीज कि यहाँ पर भी कल्लड़ का है, तो देखो यहाँ पर क्या है, हर्ष के समय हर्ष ने कल्लड़ को अपना आश्रित कवि बनाया, कुछ रचना नहीं की, सिर्फ आश्रित कवि बनाया। और यहाँ पर जयसिंह के दरबार में कल्लड़ ने अपनी पुस्तक की रचना की, कौन सी? रजत तरंगिणी, जिसमें हमारे जो कश्मीर है उसमें यात्रा, उसका इतिहास, उसमें कौन कौन से वंश थे, उसकी सारी जानकारी मिलती है। उसके बाद में कल्लड़ ने पहली बार ऐतिहासिक घटनाओं को संस्कृत भाषा में लिखने की कोशिश की, यानी कि कुछ भी इतिहास में जो ऐतिहासिक जो घटनाएं होती हैं उनको संस्कृत भाषा में लिखने की कोशिश किसने की? कवि कल्लड़ ने। तो ये बात आपको याद रखना है। दरबार किसका था? जयसिंह का, ठीक है। जयसिंह लोहार वंश का अंतिम शासक था। यहाँ से हमारा एक नया काल शुरू होता है, राजपूत काल। इसका टाइम पीरियड था सातवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी तक। उत्पत्ति का सिद्धांत तो अग्निकुंड से, और चंदबरदाई की पुस्तक थी पृथ्वीराज रासो। और विदेशी जाति में अगर आपसे पूछ लिया जाए तो अपना मत, मत यानी अपना विचार दिया था कर्नल टोड ने। और जाति कौन सी थी? तो सीथियन जाति। और समर्थन दिया था विलियम कुक ने। तो ये दोनों जो नाम हैं आपको याद रखने, एक कर्नल टोड अगर पूछे मत तो कर्नल टोड, समर्थन पूछे तो विलियम कुक ने। चंदबरदाई ने पृथ्वीराज रासो में अग्निकुंड से चार राजपूतों की उत्पत्ति का सिद्धांत दिया है। यानी जो चंदबरदाई जो थे उन्होंने अपनी पुस्तक पृथ्वीराज रासो में चार वंश के बारे में बताया है। कौन से? राजपूत काल के वंश के बारे में। कौन कौन से थे? पहला प्रतिहार, दूसरा परमार, तीसरा चालुक्य, चौथा चौहान। पहला प्रतिहार, दूसरा परमार, तीसरा चालुक्य, चौथा चौहान। पढ़ते हैं आगे। राजपूत काल में हम पहले पढ़ेंगे गुर्जर, या इसी को बोलते हैं प्रतिहार वंश। और कभी-कभी एग्जामिनर दोनों नाम मेंशन करके पूछ लेता है, दोनों नाम इकट्ठे, तो क्या है? गुर्जर प्रतिहार वंश। तो राजपूतों की सबसे पहली बात तो ये महत्वपूर्ण शाखा थी और इन्हें लक्ष्मण का वंशज भी कहते थे। याद रखना, गुर्जर प्रतिहार वंश राजपूतों की सबसे महत्वपूर्ण शाखा थी और इन्हें जो इस वंश के जो शासक थे उन्हें लक्ष्मण का वंशज भी कहते थे।
प्रथम शासक कौन है? हरिश्चंद्र। गाइस इसमें प्रथम शासक, अंतिम शासक और संस्थापक, वास्तविक संस्थापक इसलिए लिखाया गया है कि वेरी वेरी स्टार लगा लेना, वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये हमारा राजपूत काल में अगर कोई वंश है तो मोस्ट इम्पोर्टेंट वंश है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आने हैं। अगर आपसे ये क्वेश्चन इस पोर्शन से आए तो यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। आपने भी अगर आप एमसीक्यूज लगाते होगे तो आपने देखा होगा, वन लाइनर फैक्ट पढ़ते होगे तो उसमें भी आपने देखा है। तो यहाँ पर सबसे पहले प्रथम शासक था हरिश्चंद्र, संस्थापक था नागभट्ट प्रथम, और अरबों को सिंध से आगे नहीं बढ़ने दिया। किसने? नागभट्ट ने। जो जो नागभट्ट था इस वंश का शासक, संस्थापक सॉरी गुर्जर प्रतिहार का, जब अरबों ने जब आगे बढ़े यहाँ पर आने के लिए तो उनको आगे नहीं बढ़ने दिया था किसने? नागभट्ट प्रथम ने। अब आपसे पूछ ले कि वास्तविक संस्थापक कौन था, तो वास्तविक था वत्सराज। पहला प्रथम शासक हरिश्चंद्र, संस्थापक नागभट्ट प्रथम, और इसने अरबों को सिंध से आगे नहीं बढ़ने दिया था। वास्तविक संस्थापक था हमारा वत्सराज। प्रथम शासक जिसने सम्राट की उपाधि ली वत्सराज। ये वत्सराज के ही सारे के सारे फैक्ट हैं कि प्रथम शासक कौन था जिसने सम्राट की उपाधि धारण की, तो वो था हमारा वत्सराज। कन्नौज को लेकर हुए त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेने वाला प्रथम शासक वत्सराज। याद करो जब मैंने आपको त्रिपक्षीय संघर्ष पढ़ाया था तो उसमें एक यहाँ से भी एक वंश था, गुर्जर प्रतिहार से वंश से जो शासक था उसने भाग लिया, वो था हमारा वत्सराज। यह इस वंश का प्रथम और प्रतापी शासक था। पहला फैक्ट जिसने सम्राट की उपाधि धारण की, ठीक है। कन्नौज को लेकर हुए त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेने वाला प्रथम शासक था गुर्जर प्रतिहार वंश से कौन? वत्सराज, और प्रथम प्रतापी और महान शासक था। उसके बाद में बैठता है नागभट्ट सेकंड। याद रखना, संस्थापक था नागभट्ट प्रथम, वास्तविक वत्सराज, प्रथम शासक हरिश्चंद्र, और फिर उसके बाद में बैठता है नागभट्ट सेकंड। तो इसने अपनी राजधानी कन्नौज को इसने अपनी राजधानी बनाया और इसने परम भट्टारक, महाराधिराज, परमेश्वर की उपाधि धारण की। किसने धारण की? तो ये हमारी धारण की थी नागभट्ट सेकंड ने। अगर आपसे कोई पूछ ले कि नागभट्ट सेकंड ने, ने क्या क्या कार्य किए, तो एक तो कन्नौज को इसने अपनी राजधानी बनाया और इसने परम भट्टारक, महाराधिराज और परमेश्वर की उपाधि धारण की। उसके बाद में बैठता है मिहिरभोज। तो मिहिरभोज सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है गुर्जर प्रतिहार का, इस पर भी आप स्टार लगाएं, क्योंकि अगर कोई आपसे पूछ ले, अगर यहाँ से क्वेश्चन पुटअप हुआ तो मिहिरभोज से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप नहीं चाहो, अगर आप चाहो तो प्रीवियस ईयर के पेपर उठाकर देख लेना। यह इस वंश का सर्वाधिक मतलब सबसे शक्तिशाली, यह तो था प्रतापी शासक थे, कौन? वत्सराज। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, देखो पॉइंट पढ़ो आप कि सर्वाधिक शक्तिशाली एवं महान शासक था। कैसा था? सबसे शक्तिशाली और सबसे महान शासक था। यह भोज फर्स्ट के नाम से प्रसिद्ध था। अगर आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन आ जाए कि प्रतिहार वंश में भोज नाम के, भोज फर्स्ट के नाम से कौन सा शासक प्रसिद्ध है, तो आप क्या लिखोगे उसके बारे में? वो कौन सा है हमारा गाइज? मिहिर भोज। अगर आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि भोज वंश, भोज फर्स्ट के नाम से, भोज प्रथम के नाम से कौन सा शासक प्रसिद्ध था, तो वो था हमारा मिहिर भोज। इसने प्रभास एवं आदिवरा की उपाधि धारण की और यह वैष्णव का भक्त था। किसका था? वैष्णव का भक्त था और इसने प्रभास एवं आदिवरा की उपाधि धारण की। दो उपाधियों का आपको नाम याद रखना है। अरबी यात्री सुलेमान को बरुआ कहा। ये गाइज क्वेश्चन मैचिंग में पूछा है यूपीपीसीएस ने कि अरबी यात्री को, अरबी यात्री जो था सुलेमान, उसको बरुआ कहकर किसने बुलाया था, किसने पुकारा था, किसने उसको नाम दिया, तो मिहिर भोज। फिर से एक बार समझो, प्रथम शासक हरिश्चंद्र, संस्थापक नागभट्ट प्रथम, वास्तविक संस्थापक वत्सराज, उसके बाद में नागभट्ट सेकंड, उसके बाद में मिहिर भोज। पढ़ते हैं आगे, हम पढ़ रहे थे मिहिर भोज के बारे में। तो मिहिर भोज को अरबों का सर्वाधिक शत्रु कहा जाता है। इसने पश्चिम में अरबों का प्रसार रोक दिया था और इन्हें आने से भी रोका था। ग्वालियर अभिलेख में इसका सम, जो ग्वालियर जो अभिलेख है उसका संबंध किससे है? मिहिर भोज से। अगर आपने एमपीजीएस पढ़ी होगी तो वहाँ पर अभिलेख लिखाए हैं, तो जो ग्वालियर हमारा अभिलेख है, सीधे सीधे क्वेश्चन आता है, उसका संबंध है मिहिर भोज से। उसके बाद में बैठता है गाइस महेंद्र पाल। तो इसने निर्वेंद्र, महाराधिराज, परम भट्टारक की उपाधि धारण की और इसके दरबार में कौन रहते थे? राजशेखर। राजशेखर बहुत ही विद्वान कवि थे। इनकी महत्वपूर्ण पुस्तकें देख लीजिए, एक थी कपूर मंजरी, हमेशा पूछी जाती है, काव्य मीमांसा ये भी पूछी जाती है, और एक थी बाल रामायण। तो ये तीनों जो बुक थी वो किसकी थी? राजशेखर की। और राजशेखर किसके दरबार में रहते थे? तो वो रहते थे महेंद्रपाल के दरबार में। उसके बाद में बैठता है महीपाल। तो इसके शासनकाल में अरबी यात्री अल मसूदी ने कन्नौज की यात्रा की। अगर आपसे पूछ ले कि अरबी यात्री अल मसूदी ने कन्नौज की यात्रा किसके शासनकाल में शुरू की थी, तो किसका था? महीपाल का। महीपाल के बाद में गाइस बैठता है हमारा राज्यपाल। महमूद गजनवी के कन्नौज आक्रमण के समय राज्यपाल का शासन था और जिसमें राज्यपाल ने बिना लड़े समर्पण कर दिया। बात सुनना, महमूद गजनवी के कन्नौज, महमूद गजनवी ने कन्नौज पर आक्रमण किया।
जिसमें राज्यपाल, उस समय शासक किसका था? राज्यपाल का। तो राज्यपाल ने क्या किया? बिना लड़े महमूद गजनवी के सामने आत्मसमर्पण कर दिया, मतलब खुद को हारा घोषित कर दिया। और इसीलिए चंदेल शासक विद्याधर ने इसकी हत्या कर दी। एक बार फिर सुनना, महमूद गजनवी के कन्नौज आक्रमण के समय किसका शासन था? राज्यपाल का। राज्यपाल ने बिना लड़े समर्पण किया तो चंदेल शासक विद्याधर ने राज्यपाल की हत्या कर दी। अगर आपसे पूछ ले कि राज्यपाल की हत्या किसने की थी, तो चंदेल शासक विद्याधर ने। अंतिम शासक है यशपाल, तो इनका कोई खास वर्णन नहीं है। तो गाइज आज हमारा कश्मीर के जो तीनों वंश थे, कौन कौन से? कारकोट वंश, उत्पल वंश और लोहार वंश, तीनों कंप्लीट। फिर हमने देखा था राजपूत काल की उत्पत्ति कैसे हुई, कौन कौन से चार वंश थे इसमें। पहला हमारा खत्म हो गया, तीन और बचे हैं, यानी कि दो क्लास और, बस आपका प्राचीन भारत खत्म। अब क्लास ब्रेक नहीं होंगी इस बार, चाहे कुछ भी समझो, जवान नहीं दूंगी, लेकिन क्लास आपकी रेगुलर आएंगी। तो अगर क्लास पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताना। और गाइज अगर आप ऑफलाइन पढ़ना चाह रहे हो तो आप मेरी कोचिंग है ग्वालियर में, आप आ सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं यूट्यूब पे या फिर Instagram पे भी मेरी आईडी है, तो उसमें भी आप मैसेज वगैरह कर सकते हैं। तो मिलेंगे अगली वीडियो में। Thank you.